एक बहुत अच्छा सवाल है कि effect of CO2 and temperature on rate of mycelium growth and mushroom size. So what are the effects of CO2? CO2 जो है सिंगली बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इवन दो नेचुरल एयर में लगभग 22% जो है ऑक्सीजन है और CO2 तो सिर्फ 0.04% है, फिर भी CO2 बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो CO2 का ये है कि इट्स ए नेसेसरी इविल, चाहिए भी और ज़्यादा हो गया तो भी प्रॉब्लम है। चलिए डिपेंड करता है ये एक्चुअली कौन से स्ट्रेन की खेती कर रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए आप देखिए ये oyster mushroom है, जो oyster mushroom की जो पिन हेड होती है नेचुरली जब हम उगाते हैं तो उसका पिन हेड एकदम ऐसा रहता है और धीरे धीरे ये गुच्छा बड़ा हो जाता है जो कि इस तरह का बड़ा हो जाना चाहिए। दिस इज़ ए थिंग. जब नेचुरल आपका देखिए वेंटिलेशन है यहाँ पे, ये जो घर है ये सिंपल बैम्बू से बना है तो अच्छा खासा एयर सर्कुलेशन है। तो एयर सर्कुलेशन अगर सही नहीं रहेगा तो CO2 हाई हो जाएगा। CO2 हाई मतलब आपका कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा बढ़ गया। अब देखिए कार्बन डाइऑक्साइड जैसे ही ज़्यादा बढ़ेगा तो ये उसके लक्षण है कि जो आपके जो पिन हेड्स है वो ऐसे लंबे लंबे निकलने लग जाएंगे, ये नूडल्स जैसे बनने लग जाएंगे। ये देखिए एकदम डिफॉर्म्ड पिन हेड निकलने लग जाएगा। ये सिर्फ oyster mushroom के लिए ही नहीं, बटन हो शिटाके हो, किसी भी mushroom के लिए अगर आप ऑक्सीजन नहीं दे रहे हैं उसको तो वो लंबे होंगे। क्यों लंबे होते हैं कि they are searching mushroom by default they are like humans, वो पेड़ के जैसे नहीं होते, उन्हें CO2 नहीं, उन्हें ऑक्सीजन की ज़रूरत है। तो जब उन्हें ऑक्सीजन नहीं मिलता है, उन्हें लाइट नहीं मिलता है अंधेरे में, दे सर्च फॉर दैट। तो सर्च करने के लिए नेचुरल ये डार्विन थ्योरी है, ये लंबे होने लग जाते हैं और इसलिए वो लंबे एकदम केचुए जैसे निकल जाते हैं। ऑब्वियसली जब वो उन्हें लाइट ही नहीं मिल रहा, उन्हें ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, तो वो कहाँ से स्पोर प्रोड्यूस करेंगे। तो उनका फ्रूटिंग बॉडी ये निकलना, ये जब mushroom का जो फ्रूटिंग बॉडी है जब इस तरह होता है तो क्या होता है, यहाँ से स्पोर्स निकलते हैं गिल्स से। It means they are healthy, they are fine. But इस तरह के लंबे आकृति मतलब दे आर नॉट फाइन. ये स्पोर भी नहीं निकलेंगे और ये mushroom खाने लायक भी नहीं है। खा तो सकते हैं पर अच्छा नहीं लगेगा खाने में। तो हमारा जो है CO2 बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑब्वियसली टेम्परेचर तो है ही, टेम्परेचर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिना सही टेम्परेचर के तो कंटेमिनेशन आ जाएगा। अगर टेम्परेचर ज़्यादा है तो वो दूसरे मोल्ड्स, दूसरे फंगस उग जाएंगे। यही oyster mushroom के बैग से ब्लैक mushroom निकलने लग जाएगा, ग्रीन मोल्ड आ जाएंगे। बट CO2 अगर सही नहीं है तो आपका अच्छा खासा फार्म भी गलत तरह का फ्रूटिंग देगा, आपकी फ्रूटिंग डिफॉर्म्स निकलेगी। ये देखिए एक एग्जांपल है, ये बटन mushroom है जिसमें CO2 की मात्रा बहुत ज़्यादा है, जहाँ पे ऑक्सीजन, मेन बात क्या है ना, हमें एयर सर्कुलेशन चाहिए, जहाँ पे हम बाहर का फ्रेश हवा जो कि क्लीन हो, हम अपने ही फार्म के अंदर जो एग्जिस्टिंग एयर है उसके साथ मिक्स कर पाए। तो इसलिए हमें इस तरह का एयर वेंट बनाना चाहिए फार्म में, एयर सर्कुलेशन एग्जॉस्ट फैन लगाना चाहिए जो कि कंटिन्यूसली जब जब हमें चाहिए, specially during the fruiting time, हमारे फार्म में ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा बरकरार रखे। तो ये जो mushroom जब भी आप देखेंगे कि डिफॉर्म शेप आ रहा है, लंबा आ रहा है, मैक्सिमम कारण तब होता है जब आप एकदम बंद कमरे में mushroom उगाते हैं, बिल्कुल खिड़की दरवाजे नहीं खोलते हैं, या आप चारों तरह से प्लास्टिक से घर बंद करके रखा है, उससे एक तो टेम्परेचर भी बहुत बढ़ जाता है, साथ ही साथ आपका एयर में सी ओ टू हाई हो जाने से इस तरह के डिफॉर्म mushroom आते हैं। कुछ mushroom है जो कि टॉलरेंट है, जिनमें से शिटाके mushroom बहुत टॉलरेंट है, इसको तो बहुत कम ऑक्सीजन रहे तब भी चलेगा, बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता है इसका स्टेम और बहुत हार्डी है। Shiitake mushroom is something which can withstand a lot of high C O two concentration. Other than that कुछ mushroom है जो कि जानबूझ के हाई सी ओ टू में उगाए जाते हैं, जैसे हमारा king oyster mushroom. King oyster mushroom का जो है ये जो आप कह सकते हैं जो स्टेम पार्ट है, ये जो इसका मेन जो टिश्यू है, जो फ्रूटिंग बॉडी है, ये स्टाइप ज़्यादा टेस्टी होता है rather than that cap. Cap तो है टेस्टी, बट ये स्टाइप बहुत जूसी एकदम बढ़िया रहता है, जिसको लोग ग्रिल करते हैं, फ्राई फ्राई करते हैं। जबकि oyster mushroom का ये जो है एकदम हार्ड ही होता है, च्यू होता है, खाने से एकदम लगता है कि हम च्युइंगम चबा रहे हैं, और उसका जो गिल्स है बहुत टेस्टी होता है। तो हमें oyster mushroom उगाते हुए बहुत ऑक्सीजन देना पड़ेगा जब हम फार्मिंग कर रहे हैं। पर अगर हम इनोकी mushroom कर रहे हैं या फिर अगर हम किंग oyster mushroom कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, हमारे फार्म में सी ओ टू की परिमाण हाई रखेंगे और अंधेरा रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो mushroom हमारे लिए फेवरेबल है, लंबे हो जाए भले ही मोटे हो जाए, जैसे सिमिलरली मिल्की mushroom के लिए भी हमारे ये मोटा हो जाए बड़ा हो जाए चलेगा, है ना। तो उसमें सी ओ टू हाई हो सकता है, C O two high, C O two high. बाकी जो oyster है, बटन है, इनमें हमें सी ओ टू कम चाहिए during fruiting stage. So these are the effects of C O two and temperature on the rate of mycelium growth and mycelium size. What, what about the mycelium growth? देखिए माइसीलियम को ग्रो करते वक्त जो वेजिटेटिव फेज है तब बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं चाहिए। तब ऑलरेडी हम पीपी बैग्स के अंदर अगर उगा रहे हैं या अपने बेड में उगा रहे हैं, there is already an ample amount of C O two inside. तो माइसीलियम ग्रोथ में ज़्यादा हैम्पर नहीं करता है, थोड़ा बहुत भी उसमें विंड पैसेज रहेगा। पर देखिए हम ग्रो बैग्स में एग्जाम्पल के लिए oyster mushroom के बैग्स में हम छेद रखते हैं। क्यों रखते हैं? ताकि उसमें से जो है धीरे धीरे जो है सी ओ टू बाहर निकल पाए, क्योंकि उसमें रेस्पायरेशन होता है। जब माइसीलियम अपना एंजाइम प्रोड्यूस करता है और पूरी तरह से सबस्ट्रेट को वो अपने अंदर एक्सट्रैक्ट को जो है शुगर में कन्वर्ट करके डिकम्पोज करने लगता है अपने सबस्ट्रेट को, तो बहुत ज़्यादा सी ओ टू प्रोड्यूस करता है। तो एक तो उसके हीट को निकल जाने के लिए हमें छेद करना पड़ता है हमारे बैग्स में, साथ ही साथ उसमें फ्रेश एयर सर्कुलेशन भी होता है। तो that's during the mycelium growth phase और द वेजिटेटिव फेज। फ्रूटिंग स्टेज में कहानी बिल्कुल अलग हो जाती है। उस वक्त हमें देखना है कि हम कौन सा mushroom उगा रहे हैं और उसको अगर ज़्यादा ऑक्सीजन की ज़रूरत है तो दीजिए, वरना mushroom ख़राब होने वाला है। और अगर उसको हाई सी ओ टू वाला ही mushroom है जैसे इनोकी और किंग oyster, तो उसको बंद घर में करिए, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया होगा।